Hello students, welcome to Class Desk. CUET के नोटिफिकेशन आने के बाद बच्चों के बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, बहुत सारा कंफ्यूजन है और भाई वो बहुत जल्दी में है कि सर सीयूईटी का फॉर्म एप्लीकेशन आए और हम फिल करना स्टार्ट करें। लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप CUET के एस्पिरेंट हो, आप CUET एग्जाम को देने वाले हो, तो ये कुछ ऐसी मिस्टेक्स हैं जो स्टूडेंट जनरली करते हैं जिसके बाद सिर्फ और सिर्फ रिग्रेट रह जाता है। तो ये वीडियो बहुत ध्यान से देख लेना ताकि ऐसी कोई भी गलती ना हो जिससे आपका अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी में एडमिशन ना हो पाए। So my name is Saurabh Kothare, let's start. तो सबसे पहले आपको एक चीज पता है कि जो आपका फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस है वो सेकेंड अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा और थर्टीएथ अप्रैल तक आप फॉर्म फिल कर पाओगे। फॉर्म आपको फिल कहां पे करना है, ये आपको वेबसाइट गिवन है C U E T dot Samarth dot A C dot in, यहां पे जाके हम अपना फॉर्म फिल करेंगे। लेकिन आपको अभी फॉर्म फिल नहीं करना है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो समझा रहा हूं, थोड़ा सा वेट कर लो, एक एक चीज माइंड में क्लियर कर लो, नहीं तो बाद में कहोगे सर अब चेंज हो सकता है कि नहीं हो सकता, बाद में कुछ नहीं हो सकता। एग्जाम का पैटर्न आपके सामने क्लियर है, तीन आपके सेक्शन रहेंगे। सेक्शन वन आपका एक तरह का लैंग्वेज टेस्ट है, सेक्शन टू आपका एक तरह से डोमेन टेस्ट है और सेक्शन थ्री आपका एक तरह से जनरल टेस्ट है, एप्टीट्यूड टेस्ट है। ठीक है, अब एग्जाम का जो नोटिफिकेशन है उसमें यह बोल दिया गया है कि जरूरी नहीं है सारे सेक्शन आप सेलेक्ट करो, आपको वो सेक्शन देने हैं जो आपकी डिजायर्ड यूनिवर्सिटी में रिक्वायर्ड है। अब डिजायर्ड यूनिवर्सिटी में क्या रिक्वायर्ड होगा ये भी समझो। मान लो आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, ठीक है, आपने कहा सर मुझे एसआरसीसी कॉलेज में जाना है। अब एसआरसीसी कॉलेज में हर साल एडमिशन होता कैसे है, उसमें एडमिशन होता है आपका एक लैंग्वेज देखा जाता है और आपके जो सब्जेक्ट है उनके मार्क्स को टोटल किया जाता है। तो इस साल उनका एडमिशन प्रोसेस क्या हो जाएगा, लैंग्वेज प्लस डोमेन के आप सब्जेक्ट दे दो, आपके स्कोर को हम कैलकुलेट कर लेंगे। अगर आपका स्कोर आता होगा जो हमारी कट ऑफ है तो हम आपको एडमिशन दे देंगे। हाउएवर अगर मैं बात करूं डीयू के एक और टॉप इंस्टीट्यूट की जो है सुखदेव कॉलेज एसएससीबीएस, सही Sukhdev college of business studies, तो यहां पे हर साल एडमिशन कैसे होता था, यहां पे डीयू जेट एंट्रेंस के थ्रू होता था, यहां पे एप्टीट्यूड टेस्ट किया जाता था। तो एसएससीबीएस आपसे क्या बोलेगा, वो बोलेगा भाई मुझे जनरल टेस्ट के नंबर दे दो, मुझे वो रिक्वायर्ड है। तो हर एक यूनिवर्सिटी का हर एक कॉलेज का अलग प्रोसेस रहेगा। इन्होंने एक स्टैंडर्डाइज पेपर बना दिया है जिसमें तीन सेक्शन है और इन्होंने कहा जिस कॉलेज को जिस यूनिवर्सिटी को जो मार्क्स चाहिए बच्चे को वो मार्क्स ले लो। तो मैं आपको क्या चीज रिकमेंड करूंगा, मैं बोलूंगा क्योंकि आपके सामने अपॉर्चुनिटी है तो आप तीनों के तीनों एग्जाम अपने देना। भाई ऑब्वियसली बात है ना, ये माइंड तो हमारे माइंड में क्लियर हो गई है कि भाई अगर मेरे सामने तीन सेक्शन है तो मुझे तीनों सेक्शन अपीयर करने चाहिए ना। ऐसा नहीं होना चाहिए किसी कॉलेज में अप्लाई कर रहा हूं, वो कॉलेज कह रहा है भाई डोमेन के नंबर दो, आप कह रहे हो नहीं मेरे पास तो सिर्फ जनरल टेस्ट है, तो आपका वो कॉलेज ऑटोमेटिकली आउट हो गया। भाई हम अपने हिसाब से क्यों कॉलेज कैंसिल करें, हमारा पूरा एजुकेशन सिस्टम चेंज हो रहा है, एडमिशन प्रोसेस चेंज हो रहा है, तो हम अपनी सारी अपॉर्चुनिटीज को ओपन रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको सबसे पहली चीज क्या समझ में आई, सबसे पहली चीज ये समझ में आई कि हमारे सामने तीन सेक्शन में पेपर होगा। अब यहाँ पे होगा कैसे ये भी समझ लो। जो क्वेश्चन है वो आपको पता है 40 आउट ऑफ 50 आपको करने होंगे, 45 मिनट ईच लैंग्वेज का है।
डोमेन की बात करूँ तो मैक्सिमम आप सिक्स पेपर दे सकते हो। हर एक डोमेन सब्जेक्ट में 40 क्वेश्चन करने होंगे आउट ऑफ़ 50 हर एक डोमेन स्पेसिफिकली 45 मिनट्स आपको मिलेंगे। सेक्शन थ्री की अगर बात करें जनरल टेस्ट, उसमें 60 क्वेश्चन करने होंगे आउट ऑफ़ 75 और टोटल वन आवर का पेपर होगा, जिसमें general knowledge, current affairs, numeric logic, then आपका क्वांटिटेटिव रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग, ये सारे सब्जेक्ट्स रहने वाले हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये निकल के आता है, सर हमें क्या पता कौन सी यूनिवर्सिटी क्या मांगेगी, तो उसी का हमें वेट करना है, यही तो गलती हमें नहीं करनी भाई। हमें एक चीज पता है, इन्होंने बहुत क्लियरली देखो यहाँ पे लिखा है कौन कौन सी लैंग्वेजेस आप सेलेक्ट कर सकते हो, लैंग्वेज सारी की सारी मेंशन कर दी। अब डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मान लो आप बीकॉम ऑनर्स में अप्लाई करना चाहते हो तो बीकॉम ऑनर्स में हो सकता है अकाउंटेंसी, इकोनॉमिक्स, इनके मार्क्स मांगे। मान लो आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जो फिजिक्स का बच्चा है, जो पीसीएम का बच्चा है, वो डीयू में आके इको ऑनर्स करना चाहता है, तो आपको इको ऑनर्स वाले डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट के लिए अपीयर करना पड़ेगा, जैसे इकोनॉमिक्स हो गया, बिजनेस इकोनॉमिक्स हो गया, ठीक है। यहाँ पे चैलेंज ये है कि आउट ऑफ 27 आप एट मैक्स सिक्स सब्जेक्ट ही सेलेक्ट कर सकते हो। तो आपको आज से ये माइंड मेकअप करना है कि यार मुझे कौन कौन से डोमेन में अप्लाई करना है, मैं कौन कौन से कोर्सेज में जाना चाहता हूं, मैं बीकॉम ऑनर्स में जाना चाहता हूं, मैं इको ऑनर्स में जाना चाहता हूं, मैं इंग्लिश ऑनर्स में जाना चाहता हूं, मैं फिजिक्स ऑनर्स में जाना चाहता हूं, मैं हिस्ट्री ऑनर्स में जाना चाहता हूं। क्योंकि जिस भी कोर्स में आप अप्लाई करना चाहते हो उस कोर्स का अगर आपने डोमेन नहीं दिया है तो वो कोर्स आपका स्कोर एक्सेप्ट करके भी आपको एडमिशन नहीं दे पाएगा। क्यों? क्योंकि आपके पास वो स्पेसिफिक डोमेन उस सब्जेक्ट के मार्क्स ही नहीं होंगे। बात समझ रहे हो? तो इसीलिए फॉर्म फिलिंग की जल्दी मत करना, अपने मेंटोर से, अपने टीचर से डिस्कशन करो। थोड़ा सा हम लोगों को वेट भी करना है। वेट क्यों करना है? क्योंकि अभी क्या है, डीयू का नोटिफिकेशन आएगा कि भाई इस कोर्स के लिए ये वाला डोमेन चाहिए, इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के लिए ये वाले टेस्ट चाहिए, इस पर्टिकुलर कोर्स में जाना है तो ये डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है। फिर आप एक लिस्ट बनाओगे कि यार ये सिक्स डोमेन सब्जेक्ट है जो मैं अपीयर करना चाहता हूं। तो आपको एक चीज क्या समझनी है भाई, यहाँ पे क्लियरली उन्होंने मेंशन कर दिया है कि 27 डोमेन स्पेसिफिक लिस्ट है, लेकिन आप सिर्फ 6 ही पेपर दे सकते हो। तो बहुत ध्यान से एक एक चीज समझनी है, उसके बाद ही आपको फॉर्म फिल करना है। एक बार आपने फॉर्म फिलिंग करते हुए दूसरे डोमेन सब्जेक्ट फिल कर दिए तो आपका भाई फिर उस पर्टिकुलर कोर्स में एडमिशन नहीं हो पाएगा अगर आपने उसका डोमेन नहीं किया। तो इसके लिए हमें करना क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स बता रहा हूं, ध्यान से सुन लो, समझ लो। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चैनल इसलिए सब्सक्राइब कर लो क्योंकि पूरा का पूरा फॉर्म फिलिंग प्रोसेस मैं आपको कराऊँगा ताकि कोई भी गलती ना हो। इसलिए आपको वेट करना है फॉर्म फिलिंग से पहले, थोड़ा सा वेट करो, चीजों को काम डाउन होने दो, यूनिवर्सिटीज को अपने अपडेट लाने दो, कॉलेज को बताने दो कि भाई मैं जनरल टेस्ट लूँगा, मैं लैंग्वेज टेस्ट लूँगा, मैं आपका डोमेन टेस्ट लूँगा, ताकि आपको एक क्लैरिटी मिले कि यार इस कॉलेज में इस कोर्स में मुझे ये चीज अप्लाई करनी है। डोंट लीव एनी सेक्शन. कुछ बच्चे मुझे बोल रहे हैं सर मैं जनरल टेस्ट नहीं दूँगा, मैं तो सर डोमेन टेस्ट नहीं दूँगा, मुझे तो सिर्फ सुखदेव में जाना है। भाई आपके सामने ऑप्शन, आप पेपर देके दुनिया में जो बेस्ट यूनिवर्सिटीज है, इंडिया की जो बेस्ट यूनिवर्सिटीज है, उसमें आप पढ़ाई कर सकते हो। तो आप कोई भी सेक्शन अपने हिसाब से मत छोड़ो। मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा तीनों के तीनों सेक्शन आपको अपीयर करने चाहिए। फिर अपने डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट सेलेक्ट करने शुरू कर दो। थोड़ा थोड़ा अपने टीचर से बात करो, मेंटोर से बात करो, सर मैं बीकॉम ऑनर्स में मेरा इंटरेस्ट है क्या, सर मैं इंग्लिश ऑनर्स करना चाहता हूं क्या। लास्ट ईयर तक ऐसा नहीं होता था, लास्ट ईयर तक बोर्ड के मार्क्स आते थे, उन बोर्ड के मार्क्स के बेसिस आप किसी भी कोर्स में एडमिशन ले सकते थे। लेकिन अब आप क्योंकि सिर्फ सिक्स डोमेन सब्जेक्ट ही दे सकते हो तो आपको ये फिगर आउट करना पड़ेगा कौन कौन से आपके वो टॉप कोर्सेज हैं जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हो, फिर उसके रिलेटेड जो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट होंगे वो हम लोग फिल करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए अपने टीचर्स, अपने मेंटोर से बात करो और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यूनिवर्सिटी अपडेट का वेट करो। भाई फॉर्म फिलिंग सेकंड अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन सेकंड अप्रैल कोई फॉर्म फिल करना मैंडेटरी नहीं है। फॉर्म फिलिंग की डेट है सेकंड अप्रैल से थर्टीएथ अप्रैल तक, तो आपके पास भाई एम्पल टाइम है जब आप फॉर्म फिल कर सकते हो। यूनिवर्सिटीज के भी नोटिफिकेशन आ जाएंगे, कोर्स वाइज क्या रिक्वायरमेंट है ये भी आपको अपडेट मिल जाएगा, तो आपको क्लैरिटी हो जाएगी। गलत फॉर्म भरने से बेटर है थोड़ा सा लेट फॉर्म भर देना, पांच सात दिन रुक के फॉर्म भर देना, ताकि एक एक चीज बिल्कुल सही से सबमिट हो जाए। तो यूनिवर्सिटी के अपडेट का हम लोग वेट करेंगे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से नोटिफिकेशन आ जाए कि किस पर्टिकुलर प्रोग्राम में कौन-कौन से डोमेन सब्जेक्ट चाहिए, कौन-कौन से कोर्सेज है, कौन-कौन से कॉलेजेस है जो जनरल टेस्ट देंगे, कहां-कहां पे लैंग्वेज मैंडेटरी है। जब ये चीजें क्लैरिफाई हो जाएंगी उसके बाद ही हम लोग फॉर्म फिल करेंगे। Then sixth important point, form को आप सबमिट नहीं करोगे विदाउट क्रॉस चेकिंग। जब भी आप फॉर्म फिल करोगे पेमेंट करके सबमिट नहीं करना है, पहले उस फॉर्म को अपने एल्डर ब्रदर सिस्टर या फिर पेरेंट्स से चेक कराना है, कोई गलती तो नहीं है, तो उसके बाद ही पेमेंट करनी है। And seventh important point, patience रखना बहुत जरूरी है। पैनिक में मत आना कि सेकंड कोई फॉर्म भरना है, सेकंड कोई फॉर्म भरना है, सेकंड कोई फॉर्म भरना है, नहीं, ये गलती नहीं करनी है। आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है, आपको काम रहना है, नोटिफिकेशन का वेट करना है, सही टीचर मेंटोर से डिस्कशन करना है, उसके बाद ही अपने लिए डिसीजन लेना। बहुत इंपॉर्टेंट ये एग्जाम है आपके लिए। इस एग्जाम के थ्रू आप इंडिया की सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में अप्लाई करोगे तो I am assuming कि आप इसमें गलती बिल्कुल नहीं करना चाहते हो, और गलती नहीं करना चाहते हो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है that precaution is better than cure, ठीक है। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल authentic to the point information मैं आपको यहाँ पे टाइम टू टाइम प्रोवाइड करता रहूंगा। So all the very best, thank you so much and take care.